Hello viewers, welcome back to Naeem English Club. उम्मीद नहीं, यकीन है आप बिल्कुल ठीक होंगे, क्योंकि हमेशा की तरह मेरी दुआएं मेरे व्यूअर्स के साथ हैं और यकीनन आपकी दुआएं भी मेरे साथ होंगी। तो चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ, लेकिन टॉपिक की तरफ जाने से पहले Naeem English Club को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली हर इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। हमारी सीरीज चल रही थी लिटरेरी एजेस, और लिटरेरी एजेस में हम पहुंच चुके थे मॉडर्न राइटिंग पे। तो आज हम डिस्कस करेंगे Virginia Woolf को। Virginia Woolf modern writer, writer है और इसका जो लाइफ स्पैन रहा वो 1882 से 1941 तक रहा। किसका? Virginia Woolf का। और Virginia Woolf ये नॉवलिस्ट भी थी, एसेइस्ट भी थी, पब्लिशर भी थी। और याद रखें इसकी जो फेम रिलाई करती है, इसको जो फेम मिली थी वो जो इसने जब, अ, streamofconsciousness को अपने वर्क में शामिल किया था, इसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशंस की थी अपनी राइटिंग में, इसकी वजह से Virginia Woolf को फेम मिली। लेकिन एक और बात याद रहे, जो, अ, विलियम जेम्स था, इसने, अ, streamofconsciousness term का, को इंट्रोड्यूस करवाया था, लेकिन प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन जिसकी बुनियाद पर फेम मिली वो कौन थी? Virginia Woolf. अच्छा, इसका फादर था, इसके फादर का जो नेम था वो था चिस्टर्नन, और ये एक एसिस्ट भी था, राइटर भी था। कौन? Virginia Woolf का फादर। अच्छा, इसकी बहन थी, एक सिस्टर थी जिसका नाम था वेनिसा बेल, जो कि पेंटर थी। Virginia Woolf की सिस्टर थी वेनिसा बेल, जो कि पेंटर थी। 1895 में डेथ होती है इसकी मदर की और 1905 में डेथ होती है इसके बाप की। इसने अपनी जिंदगी में दो दफा सुसाइड की अटेम्प्ट की थी। Virginia Woolf ने she attempted suicide twice in her life time. ठीक है जी। और ये जब, अ, इसकी डेथ हुई थी 1944 में, अ, सुसाइड से ही हुई थी। और इसने सुसाइड कैसे की थी? She put some rocks in her pocket, और, अ, इसने पेबल्स, रॉक्स अपनी पॉकेट में रखे और ये डूब कर मरी। कौन? Virginia Woolf. ठीक है जी। आ, एक और राइटर भी था, हमने पढ़ा था, आ, वो कौन सा जो डूब कर मरा था? I think PB Shelley था। I am not sure but you have to search it. आ, एक, एक और इंपॉर्टेंट बात है Virginia Woolf के बारे में, she belongs to Bloomsbury group. Bloomsbury group में और जो राइटर हैं वो है ई एम फॉस्टर है, रॉगर फ्राई है और वेनिसा बेल है। वेनिसा बेल, अ, ये जो सिस्टर है उसकी Virginia Woolf की। और, अ, Virginia Woolf ने शादी की थी लेनार्ड वुल्फ से।
Virginia Woolf ने शादी की लिनॉर्ड वुल्फ से और जो कि ऑनर था पब्लिशिंग हाउस का और उसके पब, जो उसका पब्लिशिंग हाउस था उसका नेम था होगार्थे प्रिंटिंग और जो इसका पब्लिशिंग हाउस था उसका नेम था होगार्थे प्रिंटिंग प्रेस। अब अगर चलें इसके वर्क्स की तरफ तो वर्क्स में सबसे पहले आता है हमारे पास द वॉयज आउट है, फिर सेकंड पे है Night and Day, The Jacob's Room, Mrs Dalloway, To the Lighthouse, Orlando by, ये जो ऑरलैंडो वर्क है Virginia Woolf का, ये इसकी बायोग्राफी थी। और नेक्स्ट हमारे पास जो वर्क आता है वो है द वेव्स, जो कि 1931 में पब्लिश हुआ। साथ मैंने डेट्स भी मेंशन कर दी हैं। और द ईयर है बिटवीन द एक्ट्स है। ये मेजर वर्क्स हैं। उम्मीद नहीं, यकीन है कि ये शॉर्ट वीडियो क्लिप आपको ज़रूर फ़ायदा देगा। मज़ीद वीडियो देखने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Take care, bye bye.